दोस्तों, सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को और क्लिक करें इस बेल आइकन पे भी, ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो बिल्कुल भी मिस ना करें।
गरुड़ पुराण की रचना करते समय गरुड़ के मन में एक विचित्र सा सवाल उठा कि मरणों उपरांत धरती लोक से यमलोक तक मनुष्य अपने साथ क्या क्या ले जा सकता है। उन्होंने बिना किसी विलंब के यह प्रश्न भगवान श्री हरि विष्णु के सामने रख दिया। भगवान विष्णु बोले कि इस प्रश्न का उत्तर यमराज जी के संदूक में बंद है। तो गरुड़ देव बहुत ही हैरानी के साथ बोले, यमराज जी का संदूक? परंतु प्रभु, उस संदूक में ऐसा क्या है? तो भगवान विष्णु ने बताया कि इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए मैं सही पात्र नहीं हूँ। इसका जवाब तो केवल आपको यमराज ही दे सकते हैं। तो कृपया आप यमराज जी के पास जाएं और उनसे इस प्रश्न का उत्तर मांगें। गरुड़ देव भगवान विष्णु की आज्ञा पाकर तुरंत ही यमपुरी पहुंच गए। यमराज ने गरुड़ देव को देखा और पूछा, हे पक्षीराज, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? तो गरुड़ देव ने यमराज जी से पूछा कि हे प्रभु, क्या आप मेरे प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं और क्या मुझे आपके संदूक का रहस्य बता सकते हैं? यमराज जी सोच में पड़ गए और उनसे बोले, हे पक्षीराज, आप किस संदूक की बात कर रहे हैं? तो गरुड़ देव ने यमराज को भगवान विष्णु के साथ हुई सारी बात बताई और कहा, हे प्रभु, कृपया आप मेरी जिज्ञासा दूर करें। यमराज जी समझ गए कि श्री हरि विष्णु गरुड़ देव के द्वारा जन कल्याण के इच्छुक हैं, इसलिए उन्होंने संदूक की कथा रची है। यमराज गरुड़ से बोले, ठीक है, मैं आपको इसका रहस्य एक कथा के जरिए बताता हूँ। संदूक का रहस्य जानने के लिए आपको इस कथा का मर्म जानना होगा। हे गरुड़ देव, क्या आप इस कथा को जानने के इच्छुक हैं? तो गरुड़ देव यमराज से बोले, हे प्रभु, कृपया आप मुझे इस कथा से अवगत कराएं। तो यमराज जी ने अपनी कथा आरंभ की। एक बार एक मनुष्य के प्राण छूट रहे थे। उसे आभास हुआ कि यमराज उसके पास आ रहे हैं। उसने देखा यमराज के हाथ में एक छोटा सा बक्सा है। यमराज जी उसके पास पहुंचे और कहा, पुत्र चलो, अब तुम्हारा समय हो चुका है। उस व्यक्ति ने पूछा, यमराज अभी इतनी जल्दी क्यों? अभी तो मुझे बहुत से काम करने हैं। मैं क्षमा चाहता हूँ, मैं अभी नहीं चल सकता हूँ। बहुत से काम मैंने कर लिए हैं, अब जो अधूरे रह चुके हैं उन्हें भी पूरा कर लूँ, फिर मैं आपके साथ चलता हूँ। आपसे विनती है प्रभु, मुझे कुछ समय और दें। यमराज जी उसकी बात सुनकर हंसने लगे। उन्होंने अपने हाथ में लटके उस संदूक की ओर देखा और उसको हिलाने लगे, जैसे कि मानो उसका वजन तोल रहे हों। यह देख उस व्यक्ति को बहुत ही हैरानी हुई। उसने पूछा, हे प्रभु, इस संदूक में क्या है जिसे आप इतना तोल मोल रहे हैं? यमराज जी बोले, इसमें तुम्हारा सामान है। तुमने अभी कहा कि तुमने बहुत से काम कर लिए हैं और कुछ बाकी हैं, इसलिए मैं अंदाजे से इसे तोल रहा था। व्यक्ति की आंखें आश्चर्य से फटी रह गईं कि इतने छोटे से संदूक में उसके जीवन भर का सारा सामान आ गया। उसने यमराज से पूछा, महाराज, इतने छोटे से बक्से में मेरा सारा सामान आ गया? मेरे कीमती वस्तु, कपड़े, धन दौलत सब आ गया। यमराज ने कहा, पुत्र, तुम जिन वस्तुओं की चिंता कर रहे हो और जिन जिन का तुमने अभी नाम लिया, वह वस्तु तो तुम्हारी है ही नहीं। वह तो इस पृथ्वी लोक की वस्तु है जो यहाँ से कहीं नहीं जा सकती। उस व्यक्ति ने फिर पूछा, प्रभु, यदि आपके कहे अनुसार मैं अपनी चल अचल वस्तुएं नहीं ले जा सकता, क्या मैं अपनी यादें साथ में ले जा सकता हूँ? यमराज ने उत्तर दिया, पुत्र तुम वही वस्तुएं ले जा सकते हो जो तुम्हारी हैं। तुम जिन स्मृतियों और यादों की बात कर रहे हो वो तो कभी तुम्हारी थी ही नहीं, वह तो सब समय की थी जिनमें समय का अधिकार है। व्यक्ति ने फिर कहा, चलिए मान लिया, तो मैं अपनी बुद्धि तो अपने साथ ले जा सकता हूँ, क्या संदूक में उसे रख लिया आपने? भगवान यमराज ने कहा, पुत्र यह भी तुम्हारी नहीं थी, तुम्हारी बुद्धि तो परिस्थिति द्वारा जन्मी थी, परिस्थितियों ने ही तुम्हारे अंदर उसे जन्म दिया था। अच्छा चलिए ये भी मान लिया, फिर जरूर इस संदूक में मेरे परिवार और मेरे मित्र होंगे। भगवान ने उत्तर दिया, पुत्र जिन्हें तुम अपना परिवार और अपना संसार कह रहे हो वे तो कभी तुम्हारे थे ही नहीं, वे तो पृथ्वी लोक की राह में मिलने वाले पथिक थे। अब तुम्हारा पथ बदल गया तो उनसे लेना देना भी नहीं है। अब वह मनुष्य बहुत ही परेशान हो गया और सोचने लगा कि इस संदूक में आखिर है तो है क्या। कुछ विचार करने के बाद उसने पूछा, भगवान फिर निश्चित ही इसमें मेरा शरीर होगा। यह सुनकर यमराज मुस्कुराने लगे, फिर बोले, वह शरीर तो कभी तुम्हारा था ही नहीं, क्योंकि वह तो राख हो चुका है। तो क्या प्रभु इसमें मेरी आत्मा है? पुत्र आत्मा तुम्हारी कैसे हो सकती है, वह तो मेरी संपत्ति है। यमराज ने उसे स्पष्ट किया। भयभीत व्यक्ति ने भगवान यमराज से उनके हाथ से संदूक मांग लिया और उसे खोल के देखा, वह खाली था। यह देख वह आदमी रो पड़ा और भारी आवाज में यमराज से कहा, भगवान इसका अर्थ यह हुआ कि मेरे पास कभी कुछ था ही नहीं, मैं तो रंक हूँ। यमराज ने उत्तर दिया, यही सत्य है पुत्र, इस मृत्यु लोक में जो तुमने क्षण बिताए हैं वही तुम्हारे हैं। जिंदगी क्षणिक है और वही क्षण तुम्हारे हैं। उन्हें ही आनंद में जीना था, स्वयं आनंदित होना था और दूसरों को भी आनंद देना था। तुम यहाँ से कुछ लेके जा नहीं सकते थे, इसलिए बटोरने की मनसा रखना व्यर्थ था। तुम्हारा कुछ ना था और ना है और ना ही रहेगा। यदि तुम्हारे साथ कुछ जाएगा तो वह है तुम्हारे सत्य और पुण्य कर्म, जो जीवन में सत्कर्म करते हैं। मैं प्रसन्नता के साथ स्वयं उनके संदूकों में सामान भरता हूँ। मैं स्वयं आदर के साथ उन्हें विदा करने आता हूँ। इस लोक से केवल आपके कर्म फल ही साथ जा सकते हैं। तो दोस्तों, ये एक प्रतीकात्मक कहानी है। कथा का संदेश यह है कि जो भी हमारे पास है उसे भरपूर जिए, हर पल का आनंद लें और अपने कार्य से दूसरों को आनंदित करें। खुश रहना और दूसरों को खुश रखना यह हमारा अधिकार है और ईश्वर द्वारा सौंपा गया कार्य भी। जीवन का यह उद्देश्य होना चाहिए। मैं किसी के जीवन के आनंद में बाधा नहीं बनूंगा और किसी को भी अपने जीवन के आनंद में बाधा बनने भी नहीं दूंगा। यहाँ आनंद का तात्पर्य मन के आनंद से है। भौतिक वस्तु जिनको प्राप्त करने के लिए ना जाने हम क्या क्या तिकड़म लगाते हैं, वे सब यहीं रह जाती है। इसलिए दोस्तों, गरुड़देव द्वारा भगवान विष्णु आप सभी को यह संदेश देना चाहते थे कि अपने जीवन के कीमती समय को आनंद पूर्वक जिएं और दूसरों की मदद करें और उनके जीवन में भी आनंद लाएं। तो दोस्तों, यह थी आज की हमारी कथा। शीघ्र ही मिलेंगे अगली एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।